आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आंचल का अर्थ क्या होता है और साथ में इसको कुछ उदाहरण वाक्यों से भी हम और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले आंचल का अर्थ समझते हैं। आंचल को अंचल भी कहा जाता है, यानी कि आंचल और अंचल दोनों का एक ही मतलब होता है। और अंचल का अर्थ हो सकता है किसी प्रदेश या स्थान का एक भाग, इसे किनारा या तट भी कह सकते हैं या छोर भी कहते हैं। तो आंचल जो है वो किसी किनारे को, तट को या छोर को भी कहा जाता है। जैसे कि हमारा जो अभी उत्तराखंड प्रदेश है, इसे पहले उत्तरांचल कहा जाता था। इसी तरीके से पूर्वांचल भी एक इलाके को कहा जाता है। तो उत्तरांचल या पूर्वांचल मतलब उत्तर का जो भाग है उसे उत्तरांचल कहते हैं, पूर्व का जो भाग है उसे पूर्वांचल कहते हैं। इसके अलावा आंचल का मतलब धोती, दुपट्टा या बिना सिले किसी वस्त्र के दोनों छोर पर का जो भाग होता है इसे पल्ला या छोर भी कहा जाता है, तो उसे भी आंचल कहा जाता है। जैसे आपने सुना होगा कि वो माँ के आंचल में दुबक गया, बच्चे ने माँ के आंचल में बहुत सुरक्षित महसूस किया। इस तरीके से आंचल जो है साड़ी या ओढ़नी का वह भाग होता है जो सिर या कंधे से होकर सामने छाती पर फैला होता है और इसे आंचल भी कहा जाता है और अंचल भी कहते हैं। जैसे माँ का आंचल, तो माँ का आंचल जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, तो आप इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि कई बार माँ की गोद को भी आंचल कहा जाता है या किसी तट को या किसी किनारे को या किसी प्रदेश के एक भाग को भी आंचल कहा जाता है। जैसे पूर्वी भाग को पूर्वांचल और उत्तरी भाग को उत्तरांचल कहा जा सकता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।